पहला 1942 में अंतर जातिय विवा हुआ पहला ही था और अच्छे सुशिक्षित लोगों का था इसलिए उसकी प्रसित्ती हुई उसके लिए जो सुभसंदेश आये थे उसमें पुझेनिय डॉक्टर बाबा साब आमबेड़कर का भी संदेश था और पुझेनिय शरी गुरुजी का भी संदेश था और गुरुजी ने उस संदेश में कहा था कि आपके विवा का कारण केवल शारी काकरशन नहीं है आप ये दामपित्य जीवन की सब प्रकार की शुभकाम ना देता हूँ मानव मानव में बेद नहीं करना रुची अरुची प्रत्यक की अपनी होती है पूरा जीवन साथ में चलाना है वो ठीक चल सकता है कि नहीं इतना देखना चाहिए तो बेटी विवार को भी हमारा समर्थन है मैं तो कभी कभी कहता हूँ कि भारत में अंतर जातिय विवाओं की गणना करके अगर परसेंटेज निकाला जाए तो शायद आपको सबसे ज़्यादा परसेंटेज संग के स्वेंशों को का मिलेगा ऐसा करने वाज़े